Hello guys, welcome to Charapona. Charapona में आप सबका फिर से एक बार स्वागत है। तो दोस्तों, आज की वीडियो की टाइटल और थंबनेल देख के शायद आप लोगों को पता चल चुका होगा कि आज की वीडियो किस रिगार्डिंग होने वाले हैं। तो इससे पहले, ये वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों के सामने एक चीज रखना चाहूंगा कि सुशांत सिंह राजपूत की केस में सीबीआई तो अपने हिसाब से काम कर रहा है। सीबीआई लगातार एक साल से ये प्रूव करने की कोशिश कर रहा है कि किस तरीके से सुशांत सिंह राजपूत की मृत्यु हुआ है, पर इन सबके बीच शायद सीबीआई को हेल्प करने के लिए और एक शख्सियत हमारे सामने आया है जो कि सीबीआई को नया एविडेंस देने वाला है। वो है मुंबई की एक्स मिनिस्टर तथा केंद्रीय सरकार की यूनियन मिनिस्टर नारायण राणे। पर दोस्तों, नारायण राणे की उनके स्टेटमेंट के ऊपर जाने से पहले मैं एक चीज आप लोगों के सामने रखना चाहूंगा कि क्या इंडिया में यह तो नहीं है कि कानून किसी किसी के लिए किसी किसी प्रकार का हो, यानी कोई मिनिस्टर की बेटे के लिए अलग हो और हम जैसे आम लोगों के लिए अलग हो, जो कि यही हो रहा है, यही दिखाने की कोशिश किया है मिस्टर नारायण राणे ने। तो उन्होंने क्या कहा है उसके ऊपर डायरेक्टली मैं आप लोगों को लेके चलता हूं। तो दोस्तों, नारायण राणे के मुताबिक सुशांत सिंह राजपूत और दिशा सालियन की ये मर्डर कांड के पीछे सरासर हाथ है महाराष्ट्र की सीएम के बेटे का। और दोस्तों, जब एक मिनिस्टर खुद कह रहा है कि उनके पास एविडेंस है, इसके मतलब उनकी एविडेंस क्यों सीबीआई अभी तक नहीं ले रहा है? क्योंकि सीबीआई तो सुशांत सिंह राजपूत का केस सॉल्व करने के लिए दौड़ रहा है। तो फिर जब एक मिनिस्टर खुद, और वो भी एक सेंट्रल मिनिस्टर की तरफ से एविडेंस दिया जा रहा है आदित्य ठाकरे के खिलाफ, तो वो एविडेंस को क्यों नहीं लिया जा रहा है और उसी एविडेंस को काम पे लगा के क्यों उनको अरेस्ट नहीं किया जा रहा है अभी तक? क्योंकि जैसे कि सुशांत सिंह राजपूत की केस में हमेशा मैं दो थ्योरी का जिक्र करता हूं, यानी एक तो हो सकता है कि एलआई थ्योरी, वो तो बात की बात है, उसको हम अलग तरीके से बात करते हैं, पर उसके बाद जो थ्योरी रह जाता है वो है सुशांत सिंह राजपूत की मर्डर थ्योरी। यानी अगर वो एलआई थ्योरी को हटा दीजिए तो फिर मर्डर थ्योरी रहता है, और मर्डर थ्योरी के हिसाब से अगर सुशांत का मर्डर हुआ है तो फिर सुशांत के लिए जस्टिस भी चाहिए। और जब खुद एक सेंट्रल मिनिस्टर की तरफ से कहा जा रहा है कि वो एविडेंस देने के लिए तैयार है, तो उनकी एविडेंस लिया क्यों नहीं जा रहा है? और सिर्फ यही पहली बार नहीं, इससे पहले भी नारायण राणे की तरफ से यह दावा किया गया था कि सुशांत सिंह राजपूत को उनकी बाथरूम में लेके जाके हत्या किया गया था। साथ ही साथ उनका दावा यह भी था कि दिशा सालियन को ऊपर से फेंक दिया गया था और उनको फेंकने से पहले उनका बलात्कार किया गया था। मतलब आप सोच सकते हैं कि कितनी बड़ी एक घिनौनी हरकत हुआ था उन दोनों के साथ। अगर मिस्टर नारायण राणे के पास इसकी एविडेंस है तो फिर डेफिनेटली उन दोनों के साथ सबसे घिनौनी हरकत ही हुआ है, क्योंकि एक जन को तो ऊपर से फेंकने से पहले उनके साथ बलात्कार करके उसके बाद उनको मारा गया था।
साथ ही साथ सुशांत सिंह राजपूत को अगर उनके पास एविडेंस है तो उस हिसाब से उनको बाथरूम में मार के उसके बाद उसका बॉडी को पंखे में लटका दिया गया था। मतलब आप लोग सोच के देखिए कि कितना हैवान हो सकते हैं वो लोग जो लोग इस केस के साथ जुड़ा हुआ है। पर फिर भी इतना सब कुछ होने के बाद भी आज तक दिशा सालियन की केस में ना ही किसी को अरेस्ट किया गया है, साथ ही साथ ना ही सुशांत सिंह राजपूत की केस में कोई भी सस्पेक्ट को बुला के उसके ऊपर कोई पूछताछ किया गया है। आज तक पूरा नीट जो रिजल्ट है वो जीरो है सुशांत सिंह राजपूत और दिशा सालियन की केस में। अगर हम सीबीआई को देखें तो सीबीआई अपनी देश के अंदर नया रहे के वो लोग फॉरेन में जा रहे हैं, फॉरेन से डेटा कलेक्ट करने के लिए, जहां पे देशवासी की तरफ से वो लोग रेडी है सुशांत सिंह राजपूत की केस में एविडेंस देने के लिए, वो सब ना करके ये सब काम किया जा रहा है। मतलब सुशांत सिंह राजपूत की केस को राउंड एंड राउंड घुमाया जा रहा है बस, और कुछ नहीं। क्योंकि अगर नारायण राणे की तरफ से आप सोच के देखिए कि अगर नारायण राणे ये एविडेंस सीबीआई को देता है कि आदित्य ठाकरे सुशांत सिंह राजपूत की केस में जिम्मेदार है और साथ ही साथ वो दिशा की केस में भी जिम्मेदार है, एक बार सोच के देखिए इस चीज को कि अगर करेक्ट एविडेंस अगर सीबीआई के हाथ में लगता है तो नेचुरल सी बात है कि आदित्य ठाकरे को अरेस्ट करना होगा। और उसी के साथ साथ अगर ऐसा हुआ तो फिर सुशांत की केस और दिशा की केस में इतनी घिनौनी मृत्यु के लिए उनको भी मृत्यु दंड दिया जाएगा। ये एकदम सही बात है। अब सवाल यह है कि वो तो रहा मिनिस्टर का बेटा, अब मिनिस्टर का बेटा को पकड़ेगा कौन? अगर ये मिनिस्टर का बेटा ना होके कोई आम इंसान करता तो आज तक, आज के अंदर उनका फांसी हो जाता, पर जैसे कि मिनिस्टर का खेल है तो बात कुछ अलग हो सकते हैं। अब पता नहीं कि नारायण राणे ने जो एविडेंस के बात किया है वो एविडेंस कितना परसेंट दमदार है, क्योंकि जब तक नारायण राणे जी का एविडेंस सीबीआई की हाथ तक नहीं पहुंचता है तब तक उनकी स्टेटमेंट के ऊपर भी भरोसा करना एक पॉलिटिकल गेम के अंदर शामिल होना ही होगा दोस्तों। क्योंकि सुशांत सिंह राजपूत की केस जब तक सॉल्व नहीं होगा तब तक कोई भी चीजों के ऊपर बिलीव नहीं किया जा सकता। पर अच्छा लग रहा है सुन के कि सुशांत और दिशा की केस में कोई एक बंदा है जो कि रेडी है एविडेंस देने के लिए, और यही काफी है सुशांत की केस को नया करके शुरू करने के लिए, और जिनके खिलाफ एविडेंस दिया जा रहा है उन लोगों को कम से कम अरेस्ट करके पूछताछ तो शुरू करिए, उसके बाद बाकी का नाम भी आ जाएगा सुशांत की केस में जो भी गुनहगार है। तो दोस्तों बस एक छोटा सा इंफॉर्मेशन था, और ये इंफॉर्मेशन नहीं, ये एक भरास भी कह सकते हैं, क्योंकि बहुत दिनों से यही खेल लगातार खेला जा रहा है। बहुत सारे लोग दोस्तों, आप एक बार खुद सोच के देखिए, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि सुशांत की केस में एविडेंस देने के लिए रेडी है, पर ना जाने सीबीआई की तरफ से क्या किया जा रहा है, वो लोग मतलब गलत ही दिशा में दौड़ रहा है वो लोग। तो मुझे नहीं लगता कि सुशांत सिंह राजपूत की केस को सॉल्व करना सीबीआई की इंटेंशन है, कुछ और ही लग रहा है ये चीज देख के। फिर भी हम लगे रहेंगे सीबीआई की तरफ, देखते रहेंगे कि कब तक सीबीआई सुशांत सिंह राजपूत की केस को सॉल्व करे। तो दोस्तों इस वीडियो की रिलेटेड आपका क्या विचार है, प्लीज आप मुझे कमेंट सेक्शन पर कमेंट कर सकते हैं। साथ ही साथ जो दोस्त ने अभी तक Charapona को सब्सक्राइब नहीं किया है वो लोग प्लीज Charapona को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलेंगे मेरा नेक्स्ट किसी वीडियो पे, टिल then सबको ही खुश रहिएगा, बढ़िया रहिएगा, टाटा।